जय हिंद एवरीबन अब सब कापकी यूट्यूब चैनल राष्टे सेवा पर स्वागत है अज हम डिसकस करेंगे अपनी एक और मिलिटरी एक्सेसाइज इंडिया और नेपाल की सुर्य किरन 17 यहां पर जॉइंट मिलिटरी एक्सेसाइज स्टार्ट हो रही है उत्रा खंड प थोड़ा गड आप सबको पता होगा यहीं पर हमारे पास लेपूर लेख भी आता है जहां से मान सरोवर यात्रा जाती है आप सबको पता है दो स्टेट्स हैं उत्राखंड और सिक्किम जहां से मान सरोवर यात्रा जाती है मान सरोवर यात्रा जिसको M.E.A. Ministry of External Affairs यहां पर इंडिया और नेपाल की जॉइंट एक्सेसाइज यहां पर आ गई है 24 नुवंबर को यहां के P.I.B. डेली की निउस है यहां पर स्टार्ट होती है मैं त्री द्वार तो आपको मैं पहले भी सूरे किरन का नाम ले रहा था सूरे किरन, मित्र शक्ति, हरिमाओ शक्ति, काज जिंड, ओस्ट्रा, हिंद, आप देख रहे हैं कि लगातार एक्सेसाइज आपके पास आ रही हैं तो इस बार के F.CAT के लिए तो यहां पर पिछले 6 महिने में बहुत सारी एक्सेसाइज आ चुकी है माला बार एक्सेसाइज से स्टार्ट होती है आल्मुस्ट जुलाई के म पहले आपको यह पता हो कि किन दो कंट्रीज के बीच में है नमबर 2 कौन सी लोकेशन है यहां पर कि किस जगा पर यह हो रही है नमबर 3 यहां पर कौन रिपरजेंट करेगा फ्रॉम दा इंडियन साइट यह तीन चीजे आपको पता हो इससे बाहर आपको मिलिटरी एक्सेस सूर्य किरन नेपाल आर्मी को यहां पर आल्मोस्ट 334 पर्सोनल यहां पर रिपरजेंट कर रहे हैं जो की 17 एडिशन होने वाला है सूर्य किरन सबसे पहली एक्सेसाइज 2011 में पूंती अगर आपसे यहां पर स्टेट्मेंट वाली कोशन आ सकते हैं 123 तो उसमें पूछा जा सकता है कि सबसे पहली एक्सेसाइज कब हुई थी तो 2011 में पिथोडागाड में 24 नुवंबर को यह स्टार्ट हो गई है यहां पर 7 दिशंबर तकी चलने जा रही है एक यह एन्वल इवंट है जो की ऑल्टरनेटिवली इन टू कंट्रीज यहां पर कंडेक्ट किया जाता है आप सब को यह पता हो यहां पर एन्वल इवंट आल्टरनेटिवली यह आप से पूस्ट चकते हैं जैसे ऑस्ट्रा हिंद में देखा कि लास्ट टाइम तो राज़त्तान में हुई थी और इस बार इंडियन कॉंटिजेंट ऑस्टेलिया गया है आल्टरनेटिवली एक कंट दल बटालियन तारा दल बटालियन आ रहा है और हमारा कुमाउं रेजीमेंट ओप दिस इस क्लियर यह आप से पूछा जा सकता है कि कौन रिप्रेजेंट कर रहा है दिस एक्सेसाइज विल प्रोवाइड प्लैट्फॉर्म फोर सुलजर्स फ्रॉम बोड़ दा कंट्रीज अब तो आपको सारी एक्सेसाइज में देखने को मिल गया होगा कि कॉमन लैंड बे जा रही है यहाँ पर ठीक है दोनों कंट्रीज अपनी बेस्ट प्रेक्टिस को बेस्ट आइडिया उसको बेस्ट एक्स्पीजेंस को आपस में शेयर करेंगे बेस्ट प्रेक्रेसी हो कि दो ए म्क एति गया है इंचर ऑपनी जहांग्ल बॉर्फियर काउंटर टेरिजम के प्लेशिंज रिस्टेस यहां पर ao Drag्सा के लगानटींस थी यहीं डिशाशले डिशार ने बहुँंड पर help करी है तेक है जो कि UN Charter है Peace Keeping Operations का तो यहां पर क्या-क्या focus किया जा रहा है कि drones किस तुरीके से employ करने हैं counter drone आप सब को पता है counter drone measures लगातार आते जा रहे हैं and अब तो warfare में almost drones यहां पर use करने जा रहे है यहां पर आप देखेंगे आई भी international waters पे भी आप देते हैं कि लगातार drones यहां पर drone यूज़ करे जा रहे हैं so that to have an eye on the enemy medical training होगी aviation aspects हो गए यहां पर environment conservation हो गया इन सब पर यहां पर focus किया जाएगा इन activities की through the troops है वो अपने operational capabilities को बढ़ाएंगे उनकी जो combat skills हैं वो refined होंगी क्योंकि दूनों countries की best practices share होंगी ठीक है coordination बढ़ेगा यहां पर so that was challenging situation को भी tackle down कर सकें तो आप देख रहे हैं कि maximum exercise का यहां पर जो aim है वो सेम रहता है बट आपको बस यह पता हो कौन सा addition है कहां पर हो रहा है कौन represent कर रहा है ना exercise सूरे किरन एक strong bond दिखा रहा है इंडिया नेपाल के बीच में friendship ट्रस्ट कॉमन कुल्ट्र लैंग्वेज एक्जिस्ट बीविन इंडिया और नेपाल आप सब को पता है रक्सोल गंज ठीक है बिहार वारा जो भी पॉर्टर आ गया और यहां पर नेपाल ठीक है कि इन दोनों के बीच में यहां पर बहुत अच्छा relation चल रहा है ठीक है बेटी रोटी का रिष्टा ठीक है आपने आप सबको पता है कि यहां से यहां पर मदेश्टी ट्राइब्स है नेपाल में यहां पर इवन मैनेजिस भी की जाती है यहां पर इंटर बॉर्डर पर ठीक है तो इसलिए कल्चर लिंक ट्रस्ट जो फ्रेंशिप है यह और स्ट्राउंग होगा एंड कही ने कहीं एक फ्रूट्फुल इंगेजमेंट होगी जो की कमेंट्मेंट दिखाएगी दोनों कंट्रीज की कि कि किस तरीके से डिफेंस कॉपरेशन करना है या पर और ब्रॉडर करना है पहले कंट्रीज के रिलेशन पर भी पड़ता है और जो बाइलेटरल यहां पर रिलेशन होती है दोनों कंट्रीज के बीच में वो यहां पर क्या होते हैं और स्ट्रेंदन होते हैं इंक्रीज होते हैं तो यह थी हमारी 17 अडिशन सूर्य शक्ति तो आप देख रहे हैं मोटी- की थी यहां पर ठीक है और अब आगी सूर्य किरन तो बहुत सारी एक्सेसाइज तो आपको अभी ही देखने को मिल गई हैं लास्ट एक-दो महीन में ही अज आई प्रॉमिस्ट दिसम्बर में इन सभी एक्सेसाइज को मैं एक और प्लेलिस्ट बनाकर यहां पर दुबारा स प्रफशेशन जाह हंदो आएल टेक केर